मैं आपको बताता हूं, उस समय एक बहुत बड़े सुपरस्टार थे राजेश खन्ना। राजेश खन्ना ऐसे स्टार थे जिनके लिए आप जानते हैं कि उन पर लड़कियां मरती थी, उनकी तस्वीर से शादी कर लेती थी, आप उनकी गाड़ी के आगे लेट जाती थी, उनके नाम से सिंदूर लगाते थे। मतलब इतना बड़ा सुपरस्टार न कभी हुआ है न कभी होगा, ऐसे थे राजेश खन्ना। उनको जब मैं Apkee adalat के बुलाने गया तो उन्होंने रात के साढ़े बारह बजे का टाइम दिया। मैं उनके घर गया तो उन्होंने विस्की के दो ग्लास रखे हुए थे, तो कहा कि पीजिए। तो मैंने कहा मैं तो आ, पीता नहीं हूँ, मैं तो ड्रिंक नहीं करता हूँ। कहते हैं जो ड्रिंक नहीं करते उनसे मैं बात नहीं करता। तो मैंने कहा जी जो ड्रिंक करते हैं उनसे मैं बात नहीं करता। तो बड़ी देर खामोश बैठे रहे, फिर कहा कि यार शो तो करना है, ये Apkee adalat का पचासवां शो था। तो उन्होंने कहा कि क्या पूछोगे आप मुझसे? तो मैंने कहा आप हाँ करेंगे, मैं रिसर्च करूंगा, तैयार करूंगा, उसके बाद। कहेंगे नहीं नहीं, और वहीं पर सवाल पूछ लेंगे, ये तो स्पॉन्टेनियस होता है। तो उन्होंने कहा रजत साहब, ज़िंदगी भर मैंने दूसरों के लिखे हुए डायलॉग बोले हैं, आपके शो में अपने डायलॉग कैसे बोल दूं? तो उन्होंने ऐसे ही इशारा किया, एक आदमी इधर से आया, एक इधर से आया। उन्होंने कहा ये चंचल जी हैं, ये शर्मा जी हैं, ये दोनों मेरे डायलॉग राइटर हैं, आप इनको सवाल बताइए कि मुझे डायलॉग लिख के देंगे। मैंने कहा काका जी मैं तो अभी इसके लिए तैयार नहीं हूँ, लेकिन हम मिलेंगे, बात कर लेंगे, लेकिन ऐसे प्रोग्राम नहीं होता Apkee adalat, तो कोई सवाल मैं किसी को नहीं बताता, शुरू होता है और ख़त्म हो जाता है। फाइनली राजेश खन्ना Apkee adalat की स्टूडियो में अराइव हुए। जो आपने स्क्रीन पर देखा वो एक एडिटेड तैयार प्रोग्राम था। अब वो प्रोग्राम कैसे हुआ ये आप जानेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। राजेश खन्ना ने मुझे कहा था आप मेरे से पहला सवाल ये पूछेगा कि जो कहूंगा सच कहूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा, ये मेरा क्यों होगा? तो मैंने प्रोग्राम शुरू कर दिया, मैं भूल ही गया। तो मैंने उनसे पहला सवाल पूछा, उन्होंने कहा क्यों क्यों? तो मुझे, मैंने कहा अच्छा अच्छा अच्छा। तो मैंने कहा अच्छा अच्छा राजेश खन्ना साहब, कसम खा के कहिए जो कहेंगे सच कहेंगे, सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगे। His face lit up, एकदम चमक आ गई, वो अलग इंसान हो गए। उन्होंने कहा कि ये राजेश खन्ना है, ये कसम खाए या ना खाए, ये सच्ची कहता है, सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से। अब ये तो आपने देखा, उसके बाद उन्होंने माइक उतारा और सीधे मेकअप रूम में चले गए। अगला सवाल। तो मैंने कहा अच्छा अगला सवाल आप में से ये पूछो कि राजेश खन्ना साहब आप इनकम टैक्स देते हो या नहीं देते? मैंने कहा पूछ लूंगा। अरे शर्मा इसको लिख, इसको लिख, वो दीवार स्टाइल में लिख, ए भाई तो इस पर साइन कर, तो इस पर साइन कर, फिर जहां कहोगे मैं साइन कर दूंगा। तो शर्मा जी ने डायलॉग लिखा कि पहले उस नेता से कहो वो इनकम टैक्स दे, पहले उस लाला से कहो इनकम टैक्स दे, और उसके बाद रजत साहब जितना टैक्स कहोगे मैं दे दूंगा। ये सवाल हुआ, फिर माइक उतारा, फिर मेकअप रूम में आ गए। फिर दूसरा सवाल, आप सोचिए कि छह सात घंटे लगे ये करने में, लेकिन जो प्रोग्राम निकल के आया वो इतना बड़ा हिट प्रोग्राम था, क्योंकि एक एक सवाल का जवाब, एक एक डायलॉग था जो बड़ा कैलकुलेटेडली डिलीवर्ड डायलॉग था। ऐसे थे राजेश खन्ना, इसीलिए वो लेजेंड थे।